हमरा कुछ नहीं भेटा है हमको ले नहीं
तो कहाँ भागने लगे? ये देखिए चाचा बिदक गए हैं। आवास गाय सेट बकरी सेट काहे नहीं मिला जी? सबको तो मिला है, आपको क्यों नहीं मिला?
जो अपना नज़दीकी आदमी रहते हैं उन लोग के काम करते हैं हम लोग के तो बहुत माने सौतेला व्यवहार से मुखिया जी देखते हैं। कुछ साइन उइन भी कराने जाइएगा तो जल्दी नहीं करते हैं ऐसा मतलब।
ना,
और मुखिया कामे नहीं करते हैं तो मेन बात है हम कोई खाते जाते हैं तो कोई काम नहीं करते हैं। बोलते कि हम इनसे नहीं होगा ये नहीं होगा वो नहीं होगा तो हम इनके काम नहीं करते तो हम जेबे नहीं करते हैं।
जिसको मिला है वो आखिर कौन आदमी है जी? ऊपर से आता है, कहीं से टपक के आता है या यहीं के रहता इतना घूस लगता है
कितना आप कहें हम तो अब घूस तो पहले लगते रहे पाँच हज़ार दस हज़ार रुपया मांग रहा है तो हमको जुमेगा ना हम देंगे।
फिर भी कितना ले लेता है? पाँच दस
मतलब ऐसे पड़ जाता है पंद्रह बीस के आस पास पड़ जाता है।
पंद्रह बीस हजार।
हाँ तो लगाव वाला के मिलता है हम लोग को लगाव नहीं ना है।
हम लोग का पैसा रहेंगे तब ना घूस देंगे तो लेंगे हम लोग।
अच्छा, ये यहाँ पे जलमीनार लगा हुआ है, जलमीनार कब से बंद है?
एकरा तो डेढ़ दो साल हो गया आज बंद है।
जैसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं तो किसी एक के नहीं है, पूरे भारत के हैं। उसी तरह मुखिया जो होता है पूरे गांव का होता है। लेकिन इनका कहना है कि सौतेला व्यवहार करते हैं, साइन करवाने भी जाइए तो साइन तक नहीं करते हैं। तो जैसा आपको पता है कि bhaukaaltv news की टीम आपको झारखंड के विभिन्न आधारभूत मुद्दों को दिखाने का काम कर रही है। आपको पता है कि पंचायती राज व्यवस्था के झारखंड में करीब ग्यारह साल हो चुके हैं और सरकार हर साल करीब चालीस से पैंतालीस लाख रुपए हर पंचायत को भेज रही है। तो हम देखने की कोशिश कर रहे हैं, आप हमारे रिपोर्ट में, ग्राउंड रिपोर्ट में देखते होंगे कि हम आपको दिखाते हैं कि ग्राम पंचायतों का, गांवों का कितना विकास हुआ है, जो गरीब है, असहाय है, लाचार है, उनका कितना विकास हुआ है। तो इसी के तहत हम आज आ चुके हैं डंडा प्रखंड के, जो कि गढ़वा जिला में है, डंडा प्रखंड के छपरदागा पंचायत में। और यहाँ काफ़ी लोग खड़े हैं, उनसे हम बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि पंचायत का सच में कितना विकास हुआ है। कुछ लोग हमारे साथ हैं, आइए उनसे बात करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं। क्या नाम है चाचा आपका?
मेरा नाम श्री चौधरी छपरदागा।
कौन पंचायत के हैं आप? आप बताइए कि अभी तक पाँच वर्षों में पंचायती राज व्यवस्था के तहत जो योजना आता है, जैसे कि आवास, गाय शेड, बकरी शेड, चापाकल, कुछ मिला है आपको?
सरकारी फंड से कुछ नहीं मिला है।
सरकारी फंड से कुछ नहीं मिला है। तो काहे नहीं मिला? आप मुखिया जी के पास नहीं गए कि इतना पैसा आ रहा है, सरकार बड़ा बड़ा योजना ला रही है, तो हमको काहे नहीं मिल रहा है?
जाते हैं लेकिन वो बोलते हैं कि आएगा आएगा मिलेगा मिलेगा बस यही बोलते हैं खाली।
तो सिर्फ दिलासा दे रहा है, बहला रहा है कि आएगा आएगा।
बोले सर कि हमको ये झोपड़ी घर है इंदिरा आवास अभी तक नहीं मिला है।
अच्छा, झोपड़ी घर है लेकिन फिर भी आपको आवास नहीं मिल रहा है, नहीं मिला है।
नहीं मिला नहीं मिला नहीं।
आप बताइए कि आखिर मिल किसको रहा है? आपको नहीं मिला है तो किसको मिल रहा है?
जिसको मिल रहा है उसको मिल रहा है।
तो मिलने वाला के क्या है, वो पैसा वैसा का रीजन है या अमीर उमीर को मिलता है या जो लगाव वाला है उसको मिलता है?
हाँ तो लगाव वाला के मिलता है हम लोग को लगाव नहीं ना है।
अच्छा, ये देखिए चाचा का कहना है कि लगाव वाला के मिलता है। अगर आपका मुखिया जी से लगाव है, उनको लगेगा कि आप वोट उनको देते होंगे तभी आपको आवास मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। आप बताइए कि गाय शेड, बकरी शेड, चापाकली सब कुछ मिला है?
कोई भी सेट नहीं मिला है हमको सरकारी फंड का कुछ भी नहीं मिला है।
कुछ नहीं मिला है। तो जिसको मिला है वो आखिर कौन आदमी है जी?
ऊपर से आता है, कहीं से टपक के आता है या यहीं के रहता है?
अब तो मुखिया जानेंगे।
आप देखे होंगे ना कि किसी को गाय शेड में लग रहा है कि ये भी गाय शेड है, तो ये किनको मिला है?
मुखिया जानेंगे दलाले जानेंगे हम नहीं बता सकते हैं सर।
अच्छा, मुखिया जी है, उनका दलालो यहाँ है।
अरे तो दलाल बिना काम होगा कहीं भी।
ये देखिए, चाचा का कहना है कि सारा काम जो है मुखिया जानेंगे और उनके दलाल जानेंगे। हम कुछ और लोगों से बात करेंगे, महिलाएं हैं। क्या नाम है आपका?
सरिता देवी।
आपके मुखिया जी का क्या नाम है?
अब हम तो एगो नाम जाने ले नरे नरेश विश्वकर्मा हम नहीं जाने
अच्छा, आप बताइए कि अभी तक आपको कुछ मिला है? कॉलोनी, गाय शेड, बकरी शेड, चापाकली सब?
नहीं कॉलोनी मिलल है इन आप हमारे पति के नाम से।
अच्छा, कॉलोनी मिला है पति जी के नाम से, तो कॉलोनी बन गया कि अभी अधूरा है?
अधूरा है अभी।
तो काहे अधूरा है, पैसा नहीं मिल रहा है क्या?
नहीं पैसा मिलल है ऐसा बात नहीं है पैसा मिलल है लेकिन ऐसे ही घर ही झगड़ा झन हो रहा है खेत उत के बारे में।
अच्छा, ये यहाँ पे जलमीनार लगा हुआ है, ये जलमीनार कब से बंद है?
एकरा तो डेढ़ दो साल हो गया आजू बंद है आजू से।
कैमरामैन जी दिखाइए, ये थोड़ा जलमीनार देखिए। जलमीनार आपको हम हर रिपोर्ट में बताते हैं कि इसका लागत तीन लाख चौरासी हज़ार रुपया है। एक जलमीनार का लागत तीन लाख चौरासी हज़ार रुपया है और इसको बनाने के लिए सरकार हर साल बारह हज़ार रुपया देती है। तो हम पूछना चाहते हैं मुखिया जी से कि जो बारह बारह हज़ार रुपया आ रहा है और पाँच वर्षों में करीब साठ हज़ार रुपया आ रहा है, तो वो पैसा किधर रख रहे हैं, कहाँ यूज कर रहे हैं, समझ नहीं आ रहा है। आप बताइए कि कभी बना है ये?
नहीं बनबे नहीं किया है तो जो शुरू बार बनाए हैं सो वह लगल है से फिर बगड़ल है तो कोई बनबे नहीं किए हैं। और मुखिया कामे नहीं करते हैं तो मेन बात है हम कोई खाते जाते हैं तो कोई काम नहीं करते हैं।
मतलब ना
बोलते कि हम इनसे नहीं होगा ये नहीं होगा वो नहीं होगा तो हम इनके काम नहीं करते तो हम जेबे नहीं करते हैं।
क्या कहते हैं जाते हैं तो आप लोग?
कोई चीज़ काम खातिर जाइएगा तो बोलिए बोलेंगे कि ये टाइम नहीं है वो टाइम नहीं है तो हम क्या करे जाएँगे।
ये देखिए, चाची का कहना है कि कामें नहीं करते हैं। मुखिया जी आपको इसीलिए बनाया जाता है कि आप गांव का विकास करिए, लोगों का सुनिए। गांव का मुखिया आखिर होता क्यों है? गांव के लोगों का सहायता करने के लिए, कोई ज़रूरत पड़े उसमें हेल्प करने के लिए, न कि उनको बोलने के लिए कि हम काम नहीं करेंगे, जाइए आप। और बताइए, क्या बोल रही हैं चाची? क्या नाम है आपका?
एतवरिया देवी।
आप बताइए कि अभी तक पाँच सालों में आपको कुछ मिला है?
कुछ नहीं।
कुछ नहीं मिला है।
कुछ नहीं।
तो आप मांगने मुखिया जी के पास नहीं गई थी कि हमको कुछ दे दीजिए?
रोज रोज मुखिया जी के दूरा पर जाऊँ वहाँ।
कई बार गई हैं अभी तक?
कई बार हो गया देखू तो हमनी के झोपड़ी घर कब कॉलोनी लगी नहीं दिलन।
तो क्या बोलते हैं वो जाती हैं तो?
अभी मिली नहीं, अभी न आयल।
सूची में नाम नहीं आया है।
तो नाम उम डलवाने के लिए हम सुन रहे हैं कि पैसा वैसा लगता है, लगता है कहीं?
ना पैसा हम नहीं दिले एक रुपया।
यहाँ नहीं लगता है।
अब लागत हो कि तो हम नहीं तो हम दिली नहीं तो कैसे कहूँ।
आप बताइए कि आपको और कुछ मिला है, जैसे कि बहुत सारा सरकारी योजना होता है उसमें कुछ नहीं मिला है?
कुछ नहीं।
तो आखिर किसको मिल रहा है जी? सरकार हर साल चालीस से पचास लाख रुपया भेज रही है हर पंचायत में, तो पैसा कहाँ जा रहा है? आप बताइए, क्योंकि आपके नज़र में कुछ लगा है इधर?
हमनी जानत है जे कहाँ देत हथिन कहाँ नहीं।
आपके नज़र में कुछ दिख रहा है जो अभी मुखिया जी लगवाए हैं इधर?
का मुखिया जी लगल बड़ा नल लगोला नल पड़ल बहिन का दिल बड़न
अच्छा, नल लगवाए हैं, नलो जय सिया राम हो गया नहीं?
त का होइल बा।
सोलर लाइट लगा है आसपास, स्ट्रीट लाइट जो पोल पे लगा रहता है,
उ का लागल बा।
चल जल रहा है वो।
हाँ। ओने ओने है।
इधर आइए, कुछ और लोग हैं उनसे बात करते हैं। क्या नाम है भैया आपका?
कौलेश्वर चौधरी।
कोलेश्वर जी, आप बताइए कि अभी तक सरकारी योजना में आपको कौन कौन सा योजना का लाभ मिला है?
तो हमको तो कुछ नहीं मिला है, कुछ नहीं।
कुछ नहीं मिला है। जैसे कि आवास होता है, पर्सनल में हम बता रहे हैं, आवास, गाय शेड, बकरी शेड, राशन, ये सब कुछ आपको मिलता है?
राशन मिलता है।
अच्छा, सिर्फ राशन मिलता है।
जी।
और बताइए, जैसे कि सरकारी काम होता है, जैसे कि पीसीसी सड़क, मोरंग वाला सड़क, समझ गए, ईंटा वाला पेवर ब्लॉक सड़क जो होता है, ये सब इधर बना है कहीं?
बना है सौ फीट में लगभग उधर।
अच्छा, सड़क बना है।
बना।
इधर थोड़ा ये आप बताइए कि जैसे और बहुत सारा योजना होता है, सामाजिक योजना, जैसे कि डस्टबिन, ये सब इधर लगा है डस्टबिन?
डस्टबिन बहुत माने उनका चुने हुए जो आदमी है उन्हीं के दूरा पर माने लगल है, ऐसे नहीं तो नहीं लगल है कहीं।
आ रहे थे तो कोई हमको बताया कि दुकान उकान वालों के दरवाजे पे लगा है।
हाँ हाँ। जी, खाली दुकान वाला के दूरा पर जो माने उनके नज़दीकी में जो रहते हैं उनके मतलब उनमें लगल है।
कहा जाए कि जो उनको लगता है कि बड़ा आदमी है, मुंह वाला है, जो वोट दिलवाता है, उसके दूरा पे लगा है।
हम्म। जी।
ये देखिए भैया का कहना है कि डस्टबिन तो यहाँ पे लगा है,
आ देखिए एक बकरी सेट वहाँ बनल था, वो तोड़ के ईंटा भी माने उधर करा लिया, अलग माने करा लिया।
तो कौन करा लिया वो?
अब तो पता नहीं कौन बनाए थे, नाम तो हमको मालूम नहीं है, लेकिन देखिए
ये देखिए यहाँ पे बकरी सेट भी सरकार भेज रही है, करीब तिरसठ हज़ार कुछ रुपया आता है बकरी सेट के लिए। बकरी सेट बन तो गया, उसका पैसा पास हो गया, फिर होता क्या है कि इसको तोड़ के ईंटा भी निकाल लिया जाता है। समझ जाइए कि कितना बड़ा धांधली चल रहा है। और बताइए आपको कुछ जैसे आवास, गाय सेट, बकरी सेट काहे नहीं मिला जी? सबको तो मिला है, आपको क्यों नहीं मिला?
जो अपना नज़दीकी आदमी रहते हैं उन लोग के काम करते हैं, हम लोग के तो बहुत माने सौतेला व्यवहार से मुखिया जी देखते हैं। कुछ साइन उइन भी कराने जाइएगा तो जल्दी नहीं करते हैं, ऐसा मतलब करके।
ये देखिए इनका कहना है कि सौतेला व्यवहार, आप समझ सकते हैं, मुखिया मतलब पूरे गांव का मुखिया, सभी का मुखिया। जैसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं तो किसी एक के नहीं है, पूरे भारत के हैं। उसी तरह मुखिया जो होता है पूरे गांव का होता है, लेकिन इनका कहना है कि सौतेला व्यवहार करते हैं, साइन करवाने भी जाइए तो साइन तक नहीं करते हैं। क्या बोलते हैं साइन करवाने जाते हैं तो?
तो कहते हैं इधर उधर में टाल मटोल करके ई कमी है तो कमी है करके ऐसे मतलब कर देते हैं।
तो आखिर सौतेला व्यवहार इसलिए तो नहीं करते हैं कि आप लोग शायद वोट नहीं दिए होंगे।
हम लोग विपक्ष रहते हैं, मतलब दूसरे।
अच्छा, विपक्ष में है तो, तो ऐसा लेकिन तो नहीं होना चाहिए।
जी।
मुखिया है मतलब सबके लिए है, सरकार चालीस से पचास लाख भेज रही है तो पूरा पंचायत पूरा गांव के लिए भेज रही है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए ना जी।
हाँ। तब तो वही बताएंगे।
आप बताइए कि जैसे और इधर सामाजिक काम में कौन कौन सा काम हुआ है जो आपके नज़र में सही है?
तो वो मुखिया जी के तो माध्यम से वही फेवर ब्लॉक वाला काम हुआ है और पी सी सी सौ फीट हुआ है।
हम्म। अच्छा, मतलब सड़क बना है, इसके अलावा नाली उली बना है कहीं?
नाली बनल है।
चापाकल मरम्मत के लिए भी सरकार करीब तीन से चार लाख रुपया भेज रही है, तो बना है कहीं चापाकल का मरम्मत हुआ है?
उनका माध्यम से तो नहीं बना है।
उनके माध्यम से नहीं बना है।
नहीं। अभी अभी भी चापाकल पड़ल है ख़राब में।
ये देखिए, ये देखिए, इनका कहना है कि चापाकल का कोई मरम्मत नहीं हुआ है।
इस जगह भी आएगा चलिएगा थोड़ा सा।
आइए कुछ और लोग हैं, उनसे बात करते हैं। आप इसी पंचायत से हैं? क्या नाम हुआ आपका?
सूरजनाथ चौधरी।
सूरज जी, आप बताइए कि आपके मुखिया जी का क्या नाम है?
श्री नर, नरेश विश्वकर्मा।
आप बताइए कि अभी तक पाँच वर्षों में सरकारी योजना में कौन कौन सा योजना का लाभ मिला है? कुछ मिला है?
अभी तक तक कुछ नहीं मिला है।
आपके घर में किसी को कुछ मिला है?
कुछ नहीं मिला है।
कुछ नहीं मिला है। तो आखिर किसको मिल रहा है जी?
अब जिसको लगाव रहेगा उसी को ना मिल रहा है, हम लोग का लगाव थोड़ी ना किसी का है।
लगाव मतलब कैसा लगाव? वोट वोट देने वाला लगाव, पैसा देने वाला लगाव, कौन सा लगाव?
तो वही पैसा है जो दे रहा है उसको मिल रहा है, जो नहीं दे रहा है उसको नहीं मिल रहा है।
अच्छा, पैसा जो दे रहा है उसको मिल रहा है, जो नहीं दे रहा है उसको नहीं मिल रहा है।
हाँ तो
तो हमको मान लीजिए आवास लेना है, मान लीजिए हमको लेना है, तो हमको कितना देना पड़ेगा तो मिल जाएगा?
तो हम लोग के पास रहेगा तभी ना हम लोग देने पाएँगे। कितना रहेगा मतलब
मतलब हम हम दे सकते हैं, मान लीजिए कि उदाहरण हम बता रहे हैं कि मेरे पास दस हज़ार बीस हज़ार रुपया है, हमको लेना है आवास, तो कितना देना होगा हमको?
मतलब स्टार्टिंग में तो मतलब आ जाएगा तो एक हज़ार दो हज़ार मतलब एनी टाइम ऐसे लेते रहेगा। हर मतलब अथी आएगा पैसा आएगा तो उसमें से लेवे करेगा, एक हज़ार दो हज़ार मतलब जितना ले मतलब
मतलब पैसा जब जब मेरा आएगा वहाँ से निकलेगा दस हज़ार बीस हज़ार, तो हमेशा द एक हज़ार दो हज़ार लेता रहेगा। मतलब टोटल मिला के कितना तक ले लेता है कंप्लीट होते तक?
हमेशा लेते रहता। कितना लेता है?
फिर भी कितना ले लेता है? पाँच दस हज़ार,
मतलब ऐसे पड़ जाता है पंद्रह बीस के आसपास पड़ जाता है।
पंद्रह बीस हज़ार।
पड़ जाता
ये देखिए भाई सीधा सीधी नहीं बता रहे थे, लेकिन एग्जाम्पल लेके बताना पड़ा कि पैसा लगता है पंद्रह से बीस हज़ार रुपया, स्टार्टिंग में एक हज़ार दो हज़ार, फिर पैसा निकालना है तो एक हज़ार दो हज़ार, इसी तरह कर कर के पंद्रह से बीस हज़ार लग जाता है। सही बोला ना भैया?
तो गलत बोलेंगे नहीं आएगा तो।
ये देखिए एक चाचा है, इनसे बात करते हैं। क्या नाम है चाचा आपका?
मुनेश चौधरी।
कौन चौधरी?
मुनेश मुनेश।
मुनेश जी, आप बताइए कि आपके मुखिया जी का क्या नाम है?
छोटन मुखिया।
छोटन है।
अरे अरे
क्या चाचा रउआ के तो नामो नहीं पता। आप बताइए कि अभी तक आपको सरकारी योजना में कौन कौन सा योजना का लाभ मिला है? आवास मिलल बा?
कुछ नहीं भेटल भैया हमरा।
कुछ नहीं के भेटल?
नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं।
तो केकरा भेटत है हो?
अब केकरा भेटत है केकरा कहूँ केकरा भेटत बा? हमरा कुछ नहीं भेटा है हमको ले नहीं।
तो कहाँ भागने लगे? ये देखिए चाचा बिदक गए हैं। आइए कुछ और लोग हैं, उनसे बात करते हैं।
क्या नाम है चाची?
मुन्नी देवी।
आप बताइए कि अभी तक छः वर्षों में मुखिया जी का कार्यकाल छः वर्षों का हो गया है, आपको कुछ मिला है?
नहीं।
काहे नहीं मिला जी? हम अभी इतना लोगों से पूछे, मात्र एक आदमी थे जिनको आवास मिला था। आपको आवास मिला है?
नइखे मिलल हमें।
घर घर?
नहीं।
तो घर नहीं मिला तो इसके लिए नहीं मुखिया जी के पास गई आप कि हमको घर दिलवा दीजिए।
जा लिया मुखिया जी फिर तो कहलन कि अभी कॉलोनी में नामे नइखे तो कहाँ से घर भेटी। सूची में
तो नाम कैसे अतै? पैसा वैसा देवे से कि ऐसे अपने आ जतै?
कुछ बतैबे नहीं करलन त।
कुछ नहीं बताते हैं।
ना।
तो आखिर केकर आवास आ रहा है? आप लोग का किसी का नहीं आया है, आप लोग का सबका मिट्टी का घर है, तो किसका आवास आ रहा है?
जेकर आवत बा सेकर दोहरा आवत बा जेकर नइखे आवत सेकर कुछो नइखे आवत।
मतलब जिसका एगो है दू गो हो जा रहा है, दू गो है तो तीन गो हो जा रहा है, लेकिन जिसका मट्टी के है मट्टिए के रह जा रहा है।
मटिया के रह जात बहिन।
मतलब कहने का देखिए इनका है कि जिसका एक आवास है दो गो आ जा रहा है, दो है तो तीन गो आ जा रहा है, लेकिन जिसका नहीं है उसका एक भी नहीं हो रहा है। काहे चाचा भाग गए थे?
लेकिन हम काम है हमको घाट पर जाना है हमको।
आप बताइए ना कि आपको काहे नहीं मिला? सरकार पचास
सरकार के का देखिए सर हम लोग के जब अथी हम लोग का पैसा रहेंगे तब ना घूस देंगे तो लेंगे हम लोग। गरीब कितना आप कहें हम तो अब घूस अब पहले लगते रहे पाँच हज़ार दस हज़ार रुपया मांग रहा है तो हमको जुमेगा ना हम देंगे हम बात यही कहेंगे।
कितना घूस लगता है? अच्छा, पाँच से दस हज़ार मांगता है कि आप पहले दीजिए उसके बाद घर देंगे।
हाँ वही होता है।
कौन बोलता है जैसा?
कोई जो अथी बोलता है तो हाँ दलाल लोग बोलता है।
दलाल उलाल बोलता है क्या? मुखिया जी नहीं बोलते हैं?
नहीं मुखिया जी तो नहीं बोला है।
अच्छा, दलाल रखे हैं, दलालवा के कहता है कि पाँच हज़ार दस हज़ार पहले दो तब मिली।
हाँ हाँ। हाँ हाँ वही बात है।
तो तोरा कुछ नहीं के मिलल?
कुछ नहीं कुछ नहीं।
गाय सेड बकरी सेड, गाय रख ले बड़ा?
कुछ कुछ नहीं। गाय रख ले।
तो आखिर गाय रखने वाला के गाय सेड नहीं मिल रहा है तो किसको मिल रहा है जी?
ना गाय घर बैठ रहा है ना कुछ भेट रहा है जिसका लिखवाएँगे उसका भेटता है ना किसी के नहीं भेटता है सर।
अच्छा, जो पैसा दे के लिखवाता है उसको मिल रहा है, बाकी के नहीं मिल रहा है।
हाँ ये देख रहे
आपको राशन मिलता है?
हाँ राशन भेटता है।
वृद्धा पेंशन?
हाँ वृद्धा पेंशन भेटता है।
ये देखिए चाचा सही, आप समझ सकते हैं इनको जो चीज़ मिलता है ये सच बता रहे हैं।
झूठ ना बोलेंगे हम लोग जो भेटता है तो झूठ बोलेंगे।
राशन मिलता है, वृद्धा पेंशन मिलता है, लेकिन इनका कहना है कि आवास, गाय सेड, बकरी सेड कुछ नहीं मिला है। कारण है
ना कुइयाँ भेटा है ना कल भेटा है ना घर भेटा है कुछ नहीं कॉलोनी में कुछ नहीं है।
कुआं में काहे नहीं मिल रहा है? कुआं में लगता है क्या कुछ?
हाँ कुआँ में ले तो लगबे करता है तो भेट गया कुआँ बहुत दिन पहले लिए है।
तो कुआं में कितना पैसा अभी लग रहा है?
अरे छोड़िए वो पैसा जितना लगता है ना उतना तो हम क्या बताए।
हाँ, नहीं देना पाइएगा।
जितना पैसा लगा है उतना पैसा तो हमको कुइयाँ में लग गया है अथी आजकल देवे में। हाँ।
ये देखिए इनका कहना है कि छोड़िए हम नहीं बता पाएंगे, इतना पैसा लगता है कि हमको खुद याददाश्त कमज़ोर।
खुद हम याद है तो हम कटवाए हैं तब।
याद है कितना लगा था?
कितना आपका है? अस्सी हज़ार के था एगो कुइयाँ के अथी सेट।
बताइए। हम्म।
साठ सत्तर हज़ार रुपया हमको उधरे सब खा गया।
ये देखिए अस्सी हजार का कुआं न जाने कब आया था।
बताइए। कि कुइयाँ था साठ सत्तर हज़ार रुपया हमका खर्चा उधरे हो गया।
<coughs> सत्तर हजार रुपया इनका उधर ही ले लिया गया।
सब कमाई धमाई पार हो गया। तो हम कुइयाँ ले लेते हम ले ले लिया, सब खत्म हो गया।
तो आप समझ सकते हैं अस्सी हजार रुपया का कुआं था, साठ सत्तर हजार अगर उधर ही खा जा रहा है तो दस हजार में तो लग रहा है कि छिलाई होगा उधर मट्टी का, और कुछ नहीं होगा।
कुआँ निकला। वो सब ले लिया खा गया। अब एगो लेबो किया कुछ कामों नहीं किया फिर जाके दोसरा फिर जाके फिर अथी फंड से जाम के काम कराया तो जाके बीस हज़ार रुपया वहाँ देबो किया तो देख करके जाके कराया फिर आते जाते आते जाते बस ख़त्म पैसा हो गया।
हाँ। कौन बीस हजार लिया था?
और साहब सुबह लेता है का हमको कुआँ नहीं काम है हमको कल भेटना है हमारा कॉलोनी दिवा दीजिए सर।
ठीक है आपसे।
हम यही कर कहीं उठाएँगे गरीब आदमी हमको कहाँ से देंगे पैसा घूस क्या करेंगे हम?
क्या नाम है भैया आपका?
जो है तौन कहेंगे।
राजदेव चौधरी।
चौधरी जी आप बताइए कि अभी तक सरकारी योजना में आपको कुछ मिला है?
नहीं कुछ नहीं मिला है राशन छुड़ा के कुछ नहीं मिलता है।
तो केकरा मिलता है? कोई के नहीं मिला है।
वो अब मुखिया हम लोग से खिलाफ रहता है।
अच्छा मुखिया खिलाफ रहते हैं, क्या बोलते हैं वो?
हाँ। हम लोग से कुछ हम लोग से बात नहीं करता है तो क्या इसमें हम लोग बोलेंगे।
तो क्या मतलब दुश्मनी टाइप का रखते हैं क्या?
नहीं हम लोग जो है ना थोड़ा उस पक्ष में रहते हैं इसी चलते हम लोग का कुछ नहीं रखता है।
ये देखिए इनका कहना है कि हम लोग थोड़ा विपक्ष में रहते हैं इसलिए वो कुछ नहीं सुनते हैं। तो मुखिया जी पक्ष विपक्ष सिर्फ चुनाव में करना है, उसके बाद नहीं करना है। आप बताइए कि जैसे सामाजिक काम होता है बहुत सारा, सरकार पैसा करीब चालीस से पैंतालीस लाख रुपया हर साल भेज रही है, तो आपके हिसाब से कई लाख के काम हुआ है आपके पंचायत में?
कितना मतलब मैंने कुछ हुआ है काम जो पीसीसी हुआ है ये सब हुआ है।
पीसीसी हुआ है। ये जल मीनार कब से खराब है?
हाँ। लमसम डेढ़ साल हो गया।
डेढ़ साल से खराब है। आप देखिए इनका कहना है कि कुछ काम हुआ है जैसे पीसीसी सड़क, लेकिन ये जल मीनार आप देख सकते हैं, पहले भी हम बताए थे, भैया भी बोल रहे हैं कि डेढ़ साल से खराब है। तो हम पूछना चाहते हैं कि पैसा जो बनाने के लिए आ रहा है उसको आप कर क्या रहे हैं? बनवाइए जल मीनार को और पैसा को खर्च कीजिए, आपके जेब में रखने के लिए सरकार पैसा नहीं दे रही है। क्या नाम है भैया आपका?
नरेश चौधरी।
नरेश जी आप बताइए कि सरकारी योजना में अभी तक कौन कौन से योजना का आपको लाभ मिल पाया है?
हमको तो अभी कुछ नहीं मिला लगा राशन मिलता है बस।
अच्छा कुछ नहीं मिला है। तो आवास, गाय सेट, बकरी सेट किसको मिल रहा है जब आप लोग को नहीं मिल रहा है तो?
पब्लिक के नहीं मिल रहा है हम लोग को थोड़े मिला है कोई के।
तो आप लोग पब्लिक नहीं है जी?
हाँ तो कहाँ मिला है अभी?
तो का आखिर काहे नहीं मिल रहा है? आखिर कौन सा कारण है जिसकी वजह से आप लोग को नहीं मिल रहा है?
हम नहीं मिलेगा तो मुखिया नहीं जानेगा हम लोग जानेंगे।
तो आप मांगने कभी गए थे?
कम मांगने तो गए किए हैं कॉलोनी के फॉर्म भरल है सब भरबे किए हैं तो क्या करें अब?
तो आप लोग फॉर्म भी भर रहे हैं, हर चीज़ कर रहे हैं, तो आखिर आ क्यों नहीं रहा है? क्या कारण है? कुछ माल उल का है क्या प्रॉब्लम?
पता नहीं माल का प्रॉब्लम तब नहीं आ रहा माल का तब नहीं आ रहा है नहीं तो आता नहीं है।
तो कितना माल चाहिए कॉलोनी के लिए?
कॉलोनी के लिए तो हम लोग को पता नहीं है अबले घूस पे देता आता नहीं अबले नहीं दिए तब नहीं आ रहा है।
तो कितना देना पड़ता है आपको? कुछ तो होगा ना?
हम लोग से कोई कोई नहीं मांगा है अभी सर।
कोई नहीं मांगा है।
नहीं।
और जैसे कि गाय सेट, बकरी सेट, चापाकल सब कुछ नहीं मिला है।
नहीं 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 मिला।
आपके आजू बाजू में जैसे कि नाली बना है, चापाकल का मरम्मत हुआ है?
नहीं हुआ है।
नहीं हुआ है।
नहीं नहीं।
ये देखिए, इनका भी कहना है कि कोई आसपास काम नहीं हुआ है। आइए कुछ और लोग हैं। क्या नाम है भैया आपका?
राजा चौधरी।
राजा जी, आप बताइए, आपको सरकारी योजना में अभी तक किस किस योजना का लाभ मिला है?
वह कॉलोनी मिला हुआ है हम बना लिए हैं कॉलोनी।
कॉलोनी मिला है, बना लिए? कॉलोनी में कुछ घूस उस भी देना पड़ा कि ऐसे बन गया?
नहीं नहीं घूस दिए।
घूस नहीं लगा है।
नहीं
जो स्वयं सेवक होता है वो पैसा लिया था कि नहीं?
नहीं नहीं लिए हैं।
झूठ का है बोल रहे हैं महाराज, हम लोग पूरा गढ़वा पलामू सब जगह कर रहे हैं, हर जगह ले रहा है, तो यहाँ मतलब यूनिक है का?
वो नहीं वो तो बोले कि
लिया तो ज़रूर होगा, काहे झूठ बोल रहे हैं?
नहीं नहीं लिए हैं।
पाँच सौ एक हज़ार नहीं लिया है, काहे ऐसे बात कर रहे हैं?
नहीं
हमको नहीं पता है।
<laughs> वो बोल रहे थे लेकिन हम लोग का थोड़ा सा उनसे पड़ता है मनोज जी से तो इसलिए हमसे पैसा लिए
आप अच्छा, मनोज जी हैं, पटता है, लिए भी होंगे तो आप नहीं बोल रहे हैं। चलिए ठीक है, आप बताइए, गाय सेट मिला है आपको?
नहीं गैस तो नहीं मिला।
बकरी सेट?
नहीं।
और जैसे बहुत सारा योजना होता है उसमें से कुछ भी मिला है आपको?
नहीं कुछ नहीं मिला है।
इधर कोरोना काल के समय में सैनिटाइजेशन हुआ है, जैसे कि छिड़काव दवा का होता है, वो सब कुछ?
नहीं वो सब तो इधर कहाँ नहीं हुआ।
मास्क उस्क बटाया था?
मास्क बटाया होगा लेकिन हम लोग का मास्क नहीं मिला हुआ।
कुछ नहीं मिला है। उसके लिए देखिए, सरकार करीब 12 से 14 लाख रुपया सैनिटाइजेशन और डस्टबिन के लिए भेज रही है, लेकिन उसका भी कोई यूज नहीं हुआ है।
नहीं।
तो समझ सकते हैं कि घोटाला आवास में तो नहीं हुआ है, लेकिन और बहुत सारी योजनाएं हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं जल मीनार के मरम्मत के लिए जो पैसा आता है, चापाकल के मरम्मत के लिए जो पैसा आता है, इन सब पैसों को खर्च नहीं किया गया है और लग रहा है कि ऊपर से ही ऊपर पास कर लिया गया है। सरकार से रिक्वेस्ट है कि ऐसे पंचायतों में जल्द से जल्द जांच टीम भेजकर जांच कराया जाए और देखा जाए कि कौन-कौन सा जो योजना है धरातल पर लागू नहीं हुआ है। तब तक आप देखते रहिए BHAUKAAL TV न्यूज़। जय हिंद।